हेलो दोस्तों, welcome to three Idiots Plus. मेरा नाम है हिमांशु और थ्री Idiots की प्लस से आपको हैप्पी हैप्पी रिपब्लिक डे। दोस्तों आज 26 जनवरी है और आज के दिन हमारा संविधान लागू हुआ था। दोस्तों आज़ादी तो हमें 15 अगस्त 1947 को मिल गई, पर ये जो 26 जनवरी 1950 यानी कि ये जो बीच के तीन साल रहे, इन तीन सालों के बीच हमने इस आज़ादी को और सुव्यवस्थित और सुदृढ़ करने के लिए कुछ प्रयत्न किए और उसी प्रयत्न का नाम है हमारा संविधान निर्माण होना। तो दोस्तों आइए देखते हैं हमारे संविधान का निर्माण कैसे हुआ, इसकी आवश्यकता क्यों पड़ी और इसको निर्माण करने के लिए हमने कितनी मेहनत की। दोस्तों आपको भी पता है कि जब तक किसी भी देश के पास उस देश को चलाने की उचित व्यवस्था ना रहे तो वो देश कभी भी तरक्की नहीं कर सकता, कभी भी वैश्विक स्तर पर अपनी छाप नहीं छोड़ सकता। उसी के लिए हमने संविधान निर्माण किया। तो आइए आगे देखते हैं। अगर आपने चैनल नहीं सब्सक्राइब किया दोस्तों तो सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको आगे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिले और प्लीज़ bell icon ज़रूर दबा दें। तो दोस्तों देखते हैं, किसी भी राज्य या देश के अस्तित्व के लिए ये चार चीज़ें सबसे महत्वपूर्ण है: जनसंख्या, भूभाग, सरकार और संप्रभुता। जनसंख्या हमारे पास थी, भूभाग भी थी, संप्रभुता के मतलब होता है लिबर्टी, आज़ादी, फ्रीडम, वो तो हमारे पास थी, पर हमें क्या कैसे करना है वो चीज़ें बहुत बेहतर ढंग से नहीं पता थी। और उन्हीं में एक और बात आती है सरकार। सरकार जो भी हम नियम फॉलो कर रहे थे, जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन थे स्वतंत्रता के बाद, वो अंग्रेज़ों के बनाए हुए ही थे। वास्तविकता में अभी भी हम अंग्रेज़ों के बनाए कुछ नियम फॉलो तो करते हैं, कुछ क्या काफ़ी कुछ करते हैं, पर उनका अब एक व्यवस्थित प्रारूप है और उन्हीं सब चीज़ों की व्यवस्था के लिए, उन्हीं सब चीज़ों को एक क्रमबद्ध चीज़ करने के लिए संविधान सभा का गठन किया गया। तो दोस्तों ये संविधान सभा का गठन कैबिनेट मिशन जो फरवरी में उन्नीस सौ छियालीस में जिसका गठन हुआ था, जो कि भारत आया, उसके आधार पर किया गया 9 दिसंबर 1946 को। तो दोस्तों हमारा एक बहुत आसान सा क्वेश्चन भी बन जाता है अगर हम कोई भी टेन प्लस टू लेवल का एग्जाम देते कि संविधान सभा का गठन कब हुआ था, तो, तो आप इसे याद रखिए 9 दिसंबर 1946 को। किसके आधार पर? कैबिनेट मिशन के आधार पर। कैबिनेट मिशन जब गठन हुआ था तो उस समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे, आप ये मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं, आप थोड़ा सा पता करके बताएं, क्योंकि कैबिनेट मिशन ही इस संविधान सभा के निर्माण का आधार है। तो आप एक बार कैबिनेट मिशन पता है तो अच्छी बात है, नहीं पता तो उसे जाकर ज़रूर पढ़ें।
अब इसके कुल कितने सदस्य थे दोस्तों? जब संविधान सभा का गठन हुआ तो उस समय कुल 389, तीन सौ नवासी सदस्य थे। अब इनका चयन कैसे कैसे हुआ? चयन दो सौ उनतीस ब्रिटिश प्रांतों से एमएलए द्वारा थे। मनोनयन तिरानवे देसी रियायतों रियासतों से इनका मनोनयन हुआ और चार कमिश्नरी क्षेत्र से गवर्नर जनरलों द्वारा इनका मनोनयन किया गया। अब जो जो भी सदस्य थे, यानी कि प्रत्येक सदस्य 10 लाख की जनसा जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करता था, तो आप तीन सौ नवासी गुणे दस करके उस समय भारत की अनुमानित जनसंख्या भी निकाल सकते हैं। बैठकें, अब संविधान सभा का निर्माण हो गया तो संविधान सभा, अब संविधान अगर हमारा इतना बड़ा है तो जाहिर सी बात है एक बैठक में तो सारे हर चीज़ों का निर्णय हो नहीं गया होगा, सारे डिसीजन एक ही बैठक में ले लिए नहीं गए, इसलिए कुल बारह बैठकें हुई। तो हम शुरू के दो और आखिरी को दो बैठकों को देखते हैं जो कि थोड़ा महत्वपूर्ण है हमारे लिए। पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई जिसमें तीन सौ नवासी सदस्य थे। दूसरी बैठक थर्ड अक्टूबर 1947। दोस्तों देखना पड़ेगा ये जो डेट है, पहला 1946 दिसंबर है और दूसरा 3 अक्टूबर 1947, यानी कि भारत से पाकिस्तान अलग हो चुका था और पाकिस्तान अलग होने की वजह से ही यहाँ पर तीन सौ नवासी की जगह दो सौ निन्यानवे सदस्य ही बचे संविधान सभा में, उस कमेटी में। अब ग्यारहवीं बैठक पे आते हैं। ग्यारहवीं बैठक 14 से 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास के बीच हुई। इस दिन संविधान का अंगीकरण यानी कि संविधान को स्वीकारा गया। और बारहवीं बैठक 24 जनवरी 1950 को हुई। इस बारहवीं बैठक में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को भारत का राष्ट्रपति और राष्ट्रीय तिरंगे को राष्ट्रध्वज के रूप में स्वीकार किया गया। बनाने में कुल समय दो वर्ष ग्यारह माह अट्ठारह दिन, जो कि हम बचपन से रटते आए हैं। अंगीकरण 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, यानी कि भारतीय संविधान को स्वीकारा कब गया? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, और लागू कब हुआ? 26 जनवरी 1950। बहुत ही महत्वपूर्ण है। और जब संविधान का अंगीकरण हुआ तो दो सौ चौरासी सदस्यों के हस्ताक्षर थे। लागू होना 1950 26 जनवरी। अब जब 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकरण हुआ तो उस दिन हमने क्या-क्या स्वीकारा? नागरिकता, निर्वाचन, संक्रमणकालीन उपबंध, उपबंध और अंतरिम संसद, यानी कि हमारी काम चलाऊ सरकार। अंतरिम, जैसा कि आपको पता है कि प्रथम चुनाव उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था, आम चुनाव, तो उसके लिए तब तक के लिए कोई एक काम चलाऊ सरकार भी तो होनी चाहिए थी, तो उसके लिए अंतरिम, उसे ही अंतरिम सरकार कहा जाता है। अब देखते हैं उद्देश्य प्रस्ताव।
इसको लाया पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने, भारत के प्रथम प्रधानमंत्री। 13 दिसंबर 1946 को रखा गया था और 22 जनवरी 1947 को ये पारित हो गया। संविधान सभा के अध्यक्ष, अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा और अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे। संवैधानिक सलाहकार बी एन राव और स्पीकर जी वी मावलंकर, ये दोनों पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। संवैधानिक सलाहकार और स्पीकर अक्सर पूछ लिया जाता है। संविधान का प्रारूप, प्रारूप दो बार बना। प्रथम प्रारूप बी एन राव जी ने बना, बनाया था और दूसरा प्रारूप जो कि सर्वमान्य था और जिसके आधार पर ही हमारा संविधान बना, बी आर अंबेडकर की अध्यक्षता वाली छह सदस्य समिति। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, बी आर अंबेडकर एक और छः सदस्य, यानी कि टोटल इस समिति में सात लोग थे और ये आखिरी प्रारूप था। प्रारूप को इंग्लिश में ड्राफ्टिंग कमेटी भी कहते हैं, फॉर द इंफॉर्मेशन सीक। समिति के अध्यक्ष कौन-कौन थे, कौन सी समितियां बनी और उस समितियों के कौन-कौन सी समिति के कौन-कौन अध्यक्ष थे, ये काफ़ी बार एक कॉमन सा क्वेश्चन हो जाता है हमारे एग्जामिनेशन में। मूल अधिकार समिति सरदार वल्लभ भाई पटेल थे उसके अध्यक्ष, झंडा समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, संघ समिति सॉरी पंडित जवाहरलाल नेहरू, और महिलाओं की संख्या कुल समितियों में कुल महिलाओं की संख्या पंद्रह थी। ये बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है। अब हमारे संविधान की विशेषता क्या है? इतना दिन लगा, दो वर्ष ग्यारह माह अट्ठारह दिन बनाने में लगे, तो संविधान की तो कुछ ना कुछ तो विशेषता होनी चाहिए। पहला बात, संविधान बड़ा, हमारा संविधान दुनिया का सबसे विस्तृत संविधान है। दूसरा, इसमें बाईस भाग तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और बारह अनुसूचियां वर्तमान समय में हैं। सर्वोच्च शक्ति जनता के पास, अर्थात जनता के बाद संविधान। गणतंत्रात्मक संविधान है क्योंकि यहाँ पे राष्ट्राध्यक्ष चुना जाता है, वंशानुगत नहीं होता। संघीय सरकार, क्योंकि केंद्र और राज्य के बीच शक्तियों का विभाजन तीन सूचियों के अंतर्गत किया गया, यानी कि दोनों एक दूसरे, ऐसा नहीं है कोई सरकार एक दूसरे सरकार का कभी विरोध कर रही हो या फिर ऐसी विवादास्पद स्थिति हो, क्योंकि इनके क्षेत्रों का बंटवारा तीन सूचियों के अंतर्गत, जैसे कि आप जानते हैं संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची है। संसदीय सरकार है। धर्मनिरपेक्षता ये बहुत महत्वपूर्ण है और इसके ऊपर कई बार न्यायालय में वाद भी हो चुके हैं, तो देख लेते हैं, जिसमें न्यायालय ने साफ किया और संविधान हमारा खुद कहता है कि राज्य का कोई धर्म नहीं है और धर्म को राजनीति से अलग किया गया है। और तीसरी बात, सर्वधर्म समभाव, यानी कि हर धर्म के लिए समान भावना और हर हर धर्म के लिए संभावना, यानी कि हर धर्म यहाँ पे विकसित हो सकता है। यहाँ पे ऐसा नहीं है भारत एक हिंदू राष्ट्र है, भारत एक मुस्लिम राष्ट्र है या फिर हम ईसाई बाहुल्य देश है, ऐसी कोई बात नहीं भारत के बारे में है।
अब हमारे संविधान की प्रकृति कैसी है, ये बहुत कॉमन क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा जाता है। हमारा संविधान कठोर और लचीला दोनों है। अब देखते हैं संविधान के बाद जो संविधान बना उसमें कुछ महत्वपूर्ण बातें आ जाती है, जैसे प्रस्तावना, जो कि प्रस्तावना को कई नामों से बोला जाता है, संविधान की आत्मा, संविधान की कुंजी, संविधान की उद्देशिका और संविधान का दर्शन। यानी कि आप सिर्फ प्रस्तावना अगर आत्मसात करके पढ़ते हैं तो आपको प्रस्तावना से ही पता चल जाता है कि हमारा संविधान कहना क्या चाहता है। अब देखते हैं संविधान की भाषा और जो प्रमुख शब्दावलियां हैं वो कहाँ-कहाँ से ली गई हैं। अब देखते हैं संविधान की पूरी भाषा जो है वो ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। हम भारत के लोग, शुरू में ही अगर आप कभी भी प्रस्तावना पढ़ेंगे तो उसमें शुरू में ही दिया हुआ है हम भारत के लोग, ये शब्दावली अमेरिका से ली गई है, we the people of India. और कहाँ से लिया गया? उद्देश्य प्रस्ताव संयुक्त राष्ट्र संघ उद्देश्य चार्टर एक्ट से। अब तक कितने संशोधन हो चुके हैं प्रस्तावना में? मैं दोस्तों संविधान में नहीं संशोधन की बात कर रहा हूँ, प्रस्तावना में। प्रस्तावना में अभी तक केवल एक संशोधन हुआ है, बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 में, जिसके आधार पर चार शब्द अखंडता, समाजवाद, पंथ निर, सॉरी तीन शब्द अखंडता, समाजवाद और पंथ निरपेक्ष शामिल किए गए। अब प्रमुख शब्दावलियां क्या-क्या हैं? संप्रभुता यानी कि आज़ादी, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य, सामाजिक एवं आर्थिक न्याय, प्रतिष्ठा और अवसर की समानता, एकता और अखंडता और अंगीकृत अधिनियम आत्मसमर्पित। ये हमारे संविधान की प्रमुख शब्दावलियां हैं, जिनमें से लगभग आपको सभी के अर्थ पता हैं। और अगर हम इन सारी शब्दावलियों को ध्यान से देखते हैं तो ये पता चलता है कि हमारा संविधान न किसी विशेष धर्म, विशेष जा, विशेष जाति या विशेष वर्ग के लिए बनाया गया है, अपितु इसमें हर धर्म, जाति और वर्ग को उचित स्थान दिया गया और उन्हें उचित अधिकार भी दिए गए हैं। क्या प्रस्तावना संविधान का भाग है? ये बहुत महत्वपूर्ण वाद है। दो वाद हुए थे, बेरुबारी वाद और केशवानंद भारती वाद। बेरुबारी वाद में कहा गया कि नहीं, संविधान सॉरी प्रस्तावना संविधान का भाग नहीं है, पर केशवानंद भारती वाद में कहा गया हाँ, संविधान का भाग प्रस्तावना है। यानी कि अब अगर आपसे क्वेश्चन आता है कि क्या प्रस्तावना संविधान का भाग है, तो हाँ। क्या प्रस्तावना न्याय योग्य है, यानी कि क्या प्रस्तावना के ऊपर न्यायालय में केस किया जा सकता है, तो नहीं।
संविधान के स्रोत, अब हमारा संविधान लिया कहाँ से गया, क्योंकि आपको पता है दो वर्ष ग्यारह महीने अट्ठारह दिन, इतने दिन हमने अनेक देशों के संविधान को पढ़ा, उनमें से जो अच्छी अच्छी चीज़ें थी उन्हें हम खोज कर लाए और अपने संविधान में इंक्लूड किया। तो ब्रिटेन से हमने क्या लिया? कानून का शासन, आर्टिकल चौदह विधि के समक्ष समता और विधियों का समान संरक्षण और संसद से संबंधित सभी बातें सारी ब्रिटेन से ली गई। संयुक्त राज्य अमेरिका से न्यायपालिका, मौलिक अधिकार, न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति और उपराष्ट्रपति का पद। आयरलैंड से नीति निदेशक तत्व, राज्यसभा के बारह सांसदों का मनोनयन, फ्रांस से गणतंत्र, ऑस्ट्रेलिया से समवर्ती सूची, दक्षिण अफ्रीका से संविधान संशोधन और जर्मनी से आपात उपबंध। यूएसएसआर यानी कि रशिया यानी कि जो पूर्व सोवियत संघ था वहाँ से मौलिक कर्तव्य, जापान से विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, कनाडा से संघीय व्यवस्था, राज्य विधेयकों राज्य विधायकों का राज्यपाल द्वारा आरक्षण अनुच्छेद दो सौ, बहुत महत्वपूर्ण है अनुच्छेद दो सौ, इसको एक बार आप जरूर जाके अपनी पुस्तकों में देख लीजिएगा, राज्य राज्य विधेयकों का राज्यपाल द्वारा आरक्षण। तो दोस्तों ये रहा हमारे संविधान के बारे में एक छोटा सा ड्राफ्टिंग के जरिए हम आपको बताएं कि संविधान क्या है, कैसे निर्माण हुआ और हमारे संविधान की विशेषताएं क्या हैं। अगर दोस्तों आप इतना देखते हैं तो इनमें से आपको चार से छः क्वेश्चन मिल जाते हैं। और मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर इससे बाहर कोई क्वेश्चन आता है तो घबराइए मत, इसको आप नहीं कर सकते तो कोई नहीं कर सकता। So thank you friends, thank you for watching this video. अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, bell icon ज़रूर दबा दीजिए और इस दिए गए इस क्यू आर कोड को स्कैन करिए जिससे कि आप सीधे हमारे चैनल पे आ जाएं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। Have a nice time, bye bye. एक बार फिर से हैप्पी रिपब्लिक डे।